Hello friends, welcome to Root. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम इंडियन ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक भारत की जो प्रमुख जलसंधि और चैनल हैं इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, यदि आप बात करें किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, चाहे वो UPSC का एग्जाम हो, स्टेट PCS का एग्जाम हो, कोई अन्य एग्जाम हो, Railway हो, SSC हो, कोई स्टेट लेवल का एग्जाम हो या फिर सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, हर एग्जाम के दृष्टिकोण से ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है और बार बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो जितने भी भारत के प्रमुख जलसंधि और चैनल हैं इन सभी को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए सीधे टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप समझ लेते हैं कि आखिर चैनल क्या होता है ना। आज के टॉपिक में हम चैनल पढ़ेंगे और जलसंधि पढ़ेंगे, इनमें थोड़ा सा अंतर होता है तो वो हम समझेंगे क्या अंतर होता है। सबसे पहले हम चैनल समझ लेते हैं कि आखिर चैनल क्या होता है, ठीक है। तो देखिए, चैनल की एक डेफिनेशन है, इसको थोड़ा सा पहले आप समझ लीजिए। दो स्थलीय भूभागों को अलग करने वाला जलीय निकाय जो होता है इसको हम चैनल बोलते हैं, ठीक है। भागों की जगह भूभाग बोल दीजिए आप, भूभागों को, ठीक है। तो देखिए, किसी भी सागर में, किसी भी महासागर में, मान लीजिए कोई दो द्वीप हैं या फिर कोई दो स्थल खंड हैं, इनको यदि कोई जलीय निकाय सेपरेट कर रहा है तो उसको हम क्या बोलते हैं, चैनल। इसको आप थोड़ा आप एनिमेशन के माध्यम से यहाँ पर समझिए। जैसे मान लीजिए ये तो कोई, ये दो कोई द्वीप है, है ना, ये कोई ए द्वीप है और ये कोई बी द्वीप है, कुछ नाम भी हो सकते हैं इनके, अभी मैं फॉर एग्जांपल ए और बी बोल रहा हूँ, ठीक है। अब इनके बीच में जो ये आपको जलाई जलीय निकाय दिख रहा है, है ना, ये जलीय निकाय दिख रहा है इस प्रकार से, इसको ही हम बोल देते हैं चैनल। क्या बोलते हैं हम इसको? इसको हम बोलते हैं चैनल। तो आपको ये बात याद रखनी है, ठीक है। तो डेफिनेशन है, दो स्थलीय भागों को या दो द्वीपों को आप बोल सकते हैं, वो डिपेंड करता है। जैसे आप देखेंगे कि यहाँ पर एक कोको कोको चैनल है, 10 degree channel है, 9 degree channel है, इन सभी को हम अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे कहाँ कहाँ पर ये स्थित हैं। तो आपको याद रखना है चैनल की डेफिनेशन, किन्हीं भी दो स्थल खंडों को, दो स्थलीय भागों को अलग करने वाला जो जलीय निकाय होता है उसको हम चैनल बोलते हैं, ठीक है। जलसंधि को हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब जो भारत के प्रमुख चैनल है इनको एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो देखिए यहाँ पर कुछ मैंने इंपॉर्टेंट जो चैनल है उनको यहाँ पर बताया है आपको, एक एक करके डिटेल में हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है, सबसे महत्वपूर्ण जो एक चैनल है उसका नाम है कोको चैनल, ठीक है, कोको चैनल। अब ये कहाँ पर है? पहले ये अंडमान निकोबार आइलैंड का मैंने एक यहाँ पर मैप बनाया है, यहाँ पर इमेज डाली हुई है, इसको थोड़ा समझ लीजिए, है ना। एक ऑलरेडी मैंने अंडमान निकोबार आइलैंड के ऊपर लेक्चर बना रखा है, तो यदि आपको अंडमान निकोबार के बारे में नहीं पता है तो वो लेक्चर आप देख सकते हैं, ठीक है। आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, हमारी Geography by Sahu sir की प्लेलिस्ट में आप वहाँ देख सकते हैं। तो देखिए ये पूरा अंडमान आइलैंड है, ये अंडमान आइलैंड है ना। अंडमान और निकोबार दो अलग अलग ग्रुप ऑफ आइलैंड है, उसमें से उत्तर में जो है उसको हम बोलते हैं अंडमान आइलैंड, ठीक है। इसमें सबसे ऊपर है नॉर्थ अंडमान, ठीक है, नॉर्थ अंडमान, मिडिल अंडमान और साउथ अंडमान, ठीक है। तो नॉर्थ अंडमान के नॉर्थ अंडमान के यदि आप नॉर्थ में देखेंगे या उत्तर में देखेंगे तो यहाँ आपको छोटे छोटे कुछ द्वीप समूह दिखाई देते हैं, जिसको हम बोलते हैं कोको आइलैंड, है ना, या फिर कोको द्वीप समूह। अब यहाँ पर थोड़ा मैंने उसी को जूम कर दिया है, ये वाले सेक्शन को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया नॉर्थ अंडमान, ठीक है, ये हो गया नॉर्थ अंडमान और ये हो गया कोको आइलैंड, ठीक है, कोको आइलैंड। अब नॉर्थ अंडमान तो चलो आपको पता होगा अंडमान निकोबार के सबसे उत्तर में स्थित द्वीप है, है ना। तो ये कोको आइलैंड कहाँ से आया? तो ये कोको जो आइलैंड है बच्चों, ये म्यांमार का आइलैंड है, है ना। म्यांमार एक देश है जिसे पहले वर्मा के नाम से जानते थे। हमारे जो नॉर्थ ईस्ट राज्य है उसके पूर्व में आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसी का बंगाल की खाड़ी में स्थित एक द्वीप समूह है कोको आइलैंड। तो कोको आइलैंड जो कि म्यांमार का है और नॉर्थ अंडमान है ना, उत्तरी अंडमान, इसको हिंदी में बोलेंगे उत्तरी अंडमान, उत्तरी अंडमान, ठीक है। देखिए बहुत से बच्चों की शिकायत रहती है कि सर आप बाइलैंग्वेल कंटेंट लाइए, तो मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा टर्म यहाँ पर आपको इंग्लिश में बताऊँ, है ना, ताकि किसी भी बच्चे को दिक्कत ना हो। अब थोड़ा सा आपको भी मेहनत करनी है, साथ साथ नोट्स बनाते जाने हैं ताकि आपको भी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो नॉर्थ अंडमान या उत्तरी अंडमान और कोको आइलैंड के बीच में जो चैनल है, है ना, ये जो चैनल है, ये जो जलीय निकाय है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कोको चैनल, ठीक है। तो हम ऐसे बोलेंगे कि कोको चैनल कोको आइलैंड और उत्तरी अंडमान को सेपरेट करता है या अलग करता है, ठीक है। ये कहां पर है? ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। आपको पता होगा हमारा जो पूरा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। तो कोको आइलैंड को, कोको चैनल कोको आइलैंड और नॉर्थ अंडमान को सेपरेट करता है। तो ये पहला चैनल हो गया हमारा, ठीक है। आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, कई बार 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 यहाँ से अलग अलग एग्जाम में, चाहे UPSC का एग्जाम हो, स्टेट PCS का एग्जाम हो, SSC हो, Railway हो, कोई भी एग्जाम हो, बार बार यहाँ से बच्चों एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, काफी महत्वपूर्ण है, तो ध्यान से समझना है, ठीक है। एक चैनल हो गया। दूसरे चैनल की बात करते हैं। दूसरा चैनल है हमारा 10 degree channel, ठीक है। यहाँ थोड़ा मैं क्लियर कर देता हूँ। दूसरा चैनल है हमारा 10 degree channel, ठीक है। अब ये किसको सेपरेट करता है, पहले हम यहाँ पर मैप में देख लेते हैं। तो देखिए अंडमान निकोबार का जो, अंडमान निकोबार जब मैंने आपको आइलैंड पढ़ाया था तो उसमें मैंने आपको बताया था इसमें चार प्रमुख द्वीप हैं। वैसे तो बहुत सारे द्वीप, लगभग 500 प्लस द्वीप हैं इसमें, लेकिन चार मुख्य द्वीप हैं, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, ठीक है। लिटिल अंडमान और फिर इसके नीचे यहाँ पर कार निकोबार मिलेगा। तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में जो चैनल है इसको हम बोलते हैं, ये यहां पर आप देख पा रहे होंगे, इसको हम बोलते हैं 10 degree channel, ठीक है। 10 degree channel इसको हम बोलते हैं। तो देखिए यहां पर मैंने जूम करके वही चीज बताई है। ये क्या हो गया, ये हो गया लिटिल अंडमान, ठीक है। सबसे एक प्रकार से देखे देखा जाए अंडमान द्वीप समूह का सबसे जो मेन द्वीप है बड़े द्वीपों में, वो सबसे दक्षिणी द्वीप है लिटिल अंडमान, और यहाँ पर यह है कार निकोबार, ठीक है। तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में 10 degree channel है। यहां से भी बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है, बार बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होता है, तो आपको याद रख लेना है 10 degree channel little Andaman और कार निकोबार के मध्य में है। या फिर कई बार ऑप्शन में सिंपल भी आ जाता है, अंडमान और निकोबार भी पूछ लेता है, अंडमान और निकोबार के मध्य में है, है ना। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हैं, लेकिन और थोड़ा आप डीप में जाएंगे तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के मध्य में 10 degree channel है, तो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला चैनल देखते हैं। <clears throat> अगला चैनल है बच्चों ग्रेट चैनल, ठीक है। ग्रेट चैनल जो कि आप एक प्रकार से ऐसे बोल सकते हैं कि ग्रेट निकोबार या फिर भारत और इंडोनेशिया के मध्य में स्थित है। अब देखिए ग्रेट निकोबार आइलैंड यहाँ पर सबसे दक्षिणी आइलैंड है जिसमें इंदिरा पॉइंट स्थित है, भारत का सबसे सुदूरस्थ सदर्न मोस्ट पॉइंट या फिर सबसे दक्षिणी बिंदु है ना, इंदिरा पॉइंट आपको यहाँ पर ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पर सुमात्रा आइलैंड है जो कि इंडोनेशिया एक देश है, सबसे बड़ा ग्रुप ऑफ आइलैंड है वर्ल्ड का, तो उसका सुमात्रा आइलैंड है। तो सुमात्रा आइलैंड और ग्रेट निकोबार के मध्य में जो चैनल है इसको हम बोलते हैं ग्रेट चैनल, है ना, ग्रेट चैनल बोलते हैं, या फिर इसका एक और नाम है बच्चों 6 डिग्री चैनल, ठीक है। इसी को जूम करके मैंने यहाँ पे बताया है। देखिए ये ग्रेट निकोबार आइलैंड है और यहां पर देखिए सुमात्रा आइलैंड है, ठीक है। ये किसका है? इंडोनेशिया का है, इंडोनेशिया का ये द्वीप है एक सुमात्रा, और जो ये ग्रेट निकोबार है ये निकोबार ग्रुप ऑफ आइलैंड का सबसे दक्षिणी पॉइंट है, ठीक है। तो इसके बीच में जो ये जलीय निकाय है, जो ये चैनल है, इसको हम बोलते हैं ग्रेट चैनल, और इसका एक और नाम है 6 डिग्री चैनल, जो 6 डिग्री देशा अक्षांश रेखा है इसके पास से ही होकर गुजरती है, तो इसी को 6 डिग्री चैनल के नाम से भी जानते हैं। बहुत से बच्चों को ये जानकारी नहीं होती, तो आपको पता होना चाहिए कि 6 डिग्री चैनल को ही ग्रेट चैनल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के मध्य में कौन सा चैनल है? ग्रेट चैनल है, ठीक है। तो ये तीन चैनल हमने डिस्कस कर लिए, कौन कौन से एक बार रिविजन कर लेते हैं। सबसे पहले कोको चैनल, जो कोको द्वीप समूह म्यांमार और नॉर्थ अंडमान के मध्य में है। उसके बाद हमने सेकंड डिस्कस किया 10 डिग्री चैनल, छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य में स्थित है। थर्ड हमने देखा ग्रेट चैनल, जो कि ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के मध्य में है, ठीक है। इसी प्रकार से आप थोड़ा मैप वगैरह बना सकते हैं अपनी नोटबुक में, तो आपको चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। आगे डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आपको अपडेट दे दूं कि हमारा SSC का 2022 के लिए टारगेट बैच बिल्कुल लाइव है। यदि आप SSC की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी से हमारे साथ SSC की तैयारी कर सकते हैं बेहतर तरीके से, ठीक है। करना क्या है, आपको Root Application को डाउनलोड करना है। यहाँ पर हमारा बैच बिल्कुल लाइव है, सारी डिटेल आपको application पर अवेलेबल हो जाएगी। इसके अलावा यदि आप D S S S C coupon code को अप्लाई करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कूपन कोड यूज करना मत भूलिए, डी एस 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 सी ये कूपन कोड है। आगे बात करते हैं, इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी का फाउंडेशन कोर्स पढ़ना चाहते हैं जो कि सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है, है ना, एक ये फाउंडेशन कोर्स है, तो आप मुझसे Root Application पर ज्योग्राफी भी पढ़, पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मेरा कोर्स लाइव है। करना क्या है, Root Application को डाउनलोड करना है, बाकी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा डिफरेंट सब्जेक्ट भी अलग अलग हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी पढ़ा रही है, जैसे हिस्ट्री हो गया, साइंस हो गया, ज्योग्राफी हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, इंग्लिश हो गया, सारे सब्जेक्ट इंडिविजुअल आप अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ सकते हैं। मान लीजिए आपका कोई सब्जेक्ट वीक है, स्पेशली कोई सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं तो वो सब्जेक्ट भी आप पढ़ सकते हैं। ये फैसिलिटी आपको Root Application पर दी गई है, ठीक है। तो आप एक बार application को विजिट जरूर कीजिए। चलिए अगला जो चैनल है उसको हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। अभी ये हमने तीन जो देखे, ये बंगाल की खाड़ी में स्थित हमने जो चैनल है उनको डिस्कस किया। अब हम देखते हैं जो अरब सागर में स्थित चैनल है, ठीक है, अरब सागर। देखिए भारत के मैप में यहां पर आप देखेंगे तो ये है बंगाल की खाड़ी, क्या है, बे ऑफ बंगाल, ठीक है। ये अंडमान निकोबार आइलैंड है, ग्रुप ऑफ आइलैंड है, सबसे बड़ा आइलैंड है, है ना, सबसे बड़ा ग्रुप ऑफ आइलैंड है भारत का। और यहां पर आप देखेंगे तो इसको हम बोलते हैं अरब सागर या फिर अरेबियन सी, ठीक है। तो यहां पर आपको लक्षद्वीप देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहां पर भी कुछ महत्वपूर्ण चैनल है, इनको भी हम देख लेते हैं। देखिए तो यहां पर आपको दो चैनल याद करने हैं और आसानी से आपको याद हो जाएंगे। करना क्या है, आपको तीन द्वीप बनाने हैं, ठीक है। एक द्वीप सबसे दक्षिण में, फिर एक बीच में और फिर एक उत्तर में। तीन द्वीप आपने बना लिए। नीचे आपको यहां पर लिख देना है एट और यहां लिख देना है नाइन, ठीक है। ये हो गया एट डिग्री चैनल, ये हो गया 9 degree channel. अब ये द्वीप कौन कौन से हैं इनको भी जरा देख लीजिए। सबसे दक्षिण में जो है इसको हम बोलते हैं मालदीव, है ना। ये एक द्वीपीय देश है। क्या है ये, एक द्वीपीय देश है और अकॉर्डिंग टू एरिया और अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन, जनसंख्या के अनुसार और क्षेत्रफल के अनुसार एशिया कॉन्टिनेंट का सबसे छोटा देश है कौन सा, मालदीव। हिंद महासागर में स्थित एक छोटा सा देश है, ठीक है। तो ये एक देश है सबसे छोटा एशिया का, तो मालदीव। और यहां पर इसके ऊपर आप देखेंगे तो एक मिनिकाय द्वीप है। कौन सा, मिनिकाय द्वीप। इसका नाम क्या है, मिनिकॉय, मिनिकॉय आइलैंड, ठीक है। ये लक्षद्वीप का ही एक द्वीप है, मिनिकाय सबसे बड़ा आइलैंड है लक्षद्वीप द्वीप समूह का। तो मिनिकाय द्वीप और मालदीव के बच्चे बीच में बच्चों जो ये चैनल है इसको हम बोलते हैं एट डिग्री चैनल, ठीक है। ये जो जलीय निकाय आप देख रहे हैं जो इसको ये सेपरेट कर रहा है इसको हम बोलते हैं एट डिग्री चैनल। और मिनिकाय द्वीप और लक्षद्वीप के मध्य में, मिनिकाय द्वीप आपको याद रखना है लक्षद्वीप का ही एक द्वीप है, तो इन दोनों के बाद मध्य में जो ये जलीय निकाय है इसको हम बोलते हैं 9 डिग्री चैनल, ठीक है। ये देखिए जो 8 degree channel, 9 degree channel, 10 degree channel है, ये चैनल के नाम रखे क्यों गए हैं 8 9 10? ये जो यहाँ से अक्षांश रेखा जो लैटिट्यूड होकर के पास होती है उसी के आधार पर इन चैनलों के नाम रखे गए हैं, ठीक है। तो 8 डिग्री चैनल, 9, क्योंकि देखिए अक्षांश रेखाएं ऐसे होती हैं 0 degree, 1 degree, 2 degree, 3 degree, तो पहले ऑब्वियसली बात है 8 आएगा फिर 9 आएगा, ठीक है। तो इसके ऊपर 10 हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है, छोटा अंडमान और कार निकोबार, तो आपको याद रखना है, ठीक है। बस ये तीन आइलैंड याद कर लेना, आसानी से आपको याद हो जाएगा। यहां पर आपको ये देखने को मिलते हैं लक्षद्वीप समूह के आसपास, ठीक है। तो याद रखना है लक्षद्वीप, मिनिकाय द्वीप और मालदीव के बीच में 8 डिग्री और 9 डिग्री यहां पर क्रमशः चैनल है। तो ये हो गए हमारे अरेबियन सी के चैनल यहाँ से भी बच्चों बार बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं आठ डिग्री, नौ डिग्री, दस डिग्री में, तो कंफ्यूज नहीं होना, याद रखना आठ डिग्री और नौ डिग्री अरेबियन सी में है और दस डिग्री यहाँ पर बंगाल की बंगाल की खाड़ी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब हम समझ लेते हैं जल संधि आखिर क्या होती है। ये जितने भी चैनल थे हमने डिस्कस कर लिए, अब हम जल संधि को भी देख लेते हैं। देखिए, दो अलग अलग राशियों को मिलाने वाला जलीय निकाय जो होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं जल संधि, या फिर इसको ही जल डमरू मध्य, जल डमरू मध्य बोला जाता है, या फिर स्ट्रेट भी हम इसको बोल देते हैं, है ना, स्ट्रेट, वाटर स्ट्रेट भी हम इसको बोल देते हैं ना। जल संधि बोल लीजिए, जल डमरू मध्य होती, इसकी आकृति नॉर्मली डमरू के आकार की होती है, इसलिए इसको जल डमरू मध्य बोलते हैं, या स्ट्रेट इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या चैनल से ये कैसे अलग है? जैसे चैनल में अभी हमने देखा था कोई जलीय निकाय में यदि दो द्वीप हैं या फिर दो स्थलीय भाग हैं, उसको जो ये सेपरेट कर रहा है जलीय निकाय, उसको हम चैनल बोल रहे थे। अब यहाँ पर थोड़ा सा अंतर ये है कि यहाँ पर दो ये स्थलीय भागों को अलग भी करता है और दो अलग अलग वाटर बॉडी को ये कनेक्ट भी करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो हमारे यहाँ पर पाक जल संधि है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये क्या है, ये श्रीलंका एक द्वीपीय देश है, भारत के दक्षिण में आप तमिलनाडु के साउथ में देखेंगे तो ये श्रीलंका है यहाँ पर, और यहाँ पर ये हमारा तमिलनाडु राज्य है ना, दक्षिण भारत का एक राज्य है, सबसे दक्षिण में यहाँ पर तमिलनाडु राज्य, ठीक है। तो तमिलनाडु और श्रीलंका को ये जो पाक जल संधि है, पाक स्ट्रेट है, ये सेपरेट कर रही है। तो आप बोलोगे सर ये तो हमने चैनल में भी पढ़ा था, तो उसको चैनल क्यों नहीं बोल रहे? लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक मन्नार की खाड़ी है, क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी, और यहाँ पर एक पाक की खाड़ी है, पाक की खाड़ी है ना, ठीक है, पाक वे है, पाक की खाड़ी है, है ना। तो पाक की खाड़ी या फिर पाक आ, पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जो कनेक्ट कर रहा है जलीय निकाय, इसको हम बोल रहे हैं पाक जल संधि, है ना। ये पाकिस्तान वाला पाक नहीं है, आपको याद रखना है, है ना, ये पाकिस्तान वाला पाक नहीं है, आपको याद रखना है, ये दूसरा पाक है। तो मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी को कनेक्ट जो जलीय निकाय कर रहा है, इसको हम पाक जल संधि बोल रहे हैं। इसके अलावा ये श्रीलंका और तमिलनाडु को सेपरेट भी कर रहा है। तो चैनल और जल संधि में बस जरा सा अंतर है कि यहाँ पर दो अलग अलग जलीय निकाय को जो कनेक्ट करता है उसको हम जल संधि बोलते हैं, जबकि चैनल में क्या होता है, जलीय निकाय एक ही होता है। जैसे अभी हमने जितने भी चैनल चैनल पढ़े वो सब बंगाल की खाड़ी में ही थे, ठीक है, बस वो दो स्थलीय भागों को सेपरेट कर रहे थे, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या याद रखना है <clears throat> पाक जल संधि में कि श्रीलंका और तमिलनाडु को ये अलग करता है, सेपरेट करता है। इसके अलावा पाक की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को ये कनेक्ट करता है, या फिर कई कई जगह ऐसा भी लिखा रहता है कि मन्नार की खाड़ी और यहाँ पर बंगाल की खाड़ी को ये जोड़ता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर मैं लिख देता हूं एक बार कि श्रीलंका श्रीलंका और तमिलनाडु। तमिलनाडु भारत भी आप बोल सकते हैं, भारत का ही एक राज्य है, तो ये कनेक्ट कर रहा है, मतलब अलग कर रहा है, सेपरेट कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा जलीय निकायों की बात करेंगे तो मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी और मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी, पाक खाड़ी या फिर पाक खाड़ी की जगह कई बार यहाँ पर बंगाल की खाड़ी भी लिखा मिल जाता है, बंगाल की खाड़ी, क्योंकि बंगाल की खाड़ी का ही हिस्सा है पाक की खाड़ी, ठीक है। तो इनको ये आपस में जोड़ रहा है। तो ये अलग-अलग चीजें, दो चीजें यहाँ पर हो रही हैं, आपको याद रखना है। तो इसको हम बोलते हैं पाक जलसंधि, पाक स्ट्रेट, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। <clears throat> अगला है बच्चों डंकन पास, है ना, डंकन पासेस है, इसको भी देख लेते हैं कहां पर है। देखिए यहां पर एक जो अंडमान निकोबार आइलैंड है, ग्रुप ऑफ आइलैंड है, इसमें सबसे दक्षिण में उत्तरी अंडमान है, मध्य अंडमान है, फिर साउथ अंडमान है, दक्षिणी अंडमान है, और फिर यहां पर लिटिल अंडमान है। तो दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में जो एक, अ, ये जलीय निकाय है, इसको हम बोलते हैं डंकन पास। क्या बोलते हैं? डंकन पास, ठीक है। ये देखिए ये दक्षिणी अंडमान है और ये लिटिल अंडमान है, ठीक है। और थोड़ा और डीप में यदि आप जाएंगे तो दक्षिणी अंडमान के अंतर्गत भी एक और द्वीप आ जाता है जिसको हम बोलते हैं रटलैंड द्वीप। क्या बोलते हैं? रटलैंड द्वीप, ठीक है। तो रटलैंड द्वीप या फिर लिटिल अंडमान बोल लीजिए, या फिर दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान बोल लीजिए, क्योंकि कई बार क्या हो गया, लोगों, अ, होता है, अ, बच्चे जो होते हैं दक्षिणी अंडमान तो याद कर लेते हैं, पर एग्जाम में मान लीजिए रटलैंड आइलैंड आ गया, अब आपको इसके बारे में पता ही नहीं है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, गलत कराओगे, है ना। तो आपको याद रखना है रटलैंड आइलैंड पूछ ले या फिर दक्षिणी अंडमान पूछ ले, एक ही बात है। तो इनके बीच में जो ये जलीय निकाय है इसको हम बोलते हैं डंकन पास, ठीक है। करीब 45 किलोमीटर चौड़ा ये पास है, आपको याद रखना है। तो इनको ये एक प्रकार से सेपरेट कर रहा है। <clears throat> अब बोलोगे सर जलीय निकाय कौन कौन से हैं, इसको आप जल संधि भी बोल सकते हैं, है ना, एक प्रकार की जल संधि ही है ये। इसके अलावा यहां पर आप देखोगे तो यहां पर एक जो सागर है बच्चों, इसको हम बोलते हैं अंडमान सागर। अंडमान सागर, देखिए एक मैंने अंडमान निकोबार के ऊपर लेक्चर बना रखा है, वो आप देख लीजिए, तो ये चैनल वगैरह आपको और अच्छे से समझ में आएंगे, है ना। कौन सा द्वीप कहाँ पर है, कहाँ पर अंडमान सागर है, क्या है, आप वो वाला लेक्चर जरूर देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और यहाँ पर ये पूरा बंगाल की खाड़ी का एरिया है, तो अंडमान सागर और, अ, बंगाल की खाड़ी को ये कनेक्ट कर रहा है डंकन पास, है ना। इसके अलावा दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान को ये आपस में सेपरेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर भी वो दो कंडीशन हो गई, तो इस कारण से इसको हम बोलते हैं जल संधि का नाम भी हम इसको दे, <coughs> दे सकते हैं, डंकन पास या डंकन जलसंधि। तो ये दो जलसंधि, दो जलसंधि या स्ट्रेट ही हैं हमारे यहाँ पर, आपको याद रखना है। एक तो हमने पाक स्ट्रेट पढ़ा और एक यहाँ पर डंकन पास है, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ बच्चों जितने भी चैनल और जलसंधि थी मैंने आपको पढ़ा दी है, इसके बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं बनेगा क्योंकि इतनी ही चैनल और जलसंधि हैं। आशा करता हूं आपको चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई होंगी। इसके अलावा आप लोग पीडीएफ का बोलते हैं तो आप एक तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इन चीज़ों का, इसके अलावा आप नोट्स भी बनाते जाइए क्योंकि थोड़ा मेहनत आप भी करेंगे, यदि आप नोट्स बनाते हैं तो चीज़ें आपको लंबे समय तक याद रहती हैं, ठीक है।
तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, ठीक है। मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में। यदि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो Root Application पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, मेरा बैच वहाँ पर लाइव है, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।